आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल पर। यहाँ एक दूसरा वीडियो है welding machine repairing को लेकर। आज की जो मशीन है इसमें इसके capacitor वगैरह सारे आउट हैं, थोड़ी सी ब्लास्टिंग भी हुई है। तो आज हम इस पूरी मशीन को एनालिसिस करेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम किस कारण से आई हुई है और इसे कैसे repair करेंगे दोस्तों। तो इस मशीन को अब मैं सीरीज़ में मैंने ऑन किया हुआ है और मैं देख रहा हूँ कि ये चालू नहीं हो रही है, इसका स्विच भी काम नहीं कर रहा है ठीक से। फिज़िकली इसे एग्जामिन करने के बाद मैंने देखा कि इसके वायर वगैरह निकले हुए हैं, मतलब जो ब्लास्टिंग हुई है दोस्तों उस कारण से इसके वायर भी कट चुके हैं। ये मैं देखा इसका एक capacitor भी एक बाहर निकला हुआ था। तो देखते हैं इस ये क्यों हुआ है, किस कारण से हुआ है, इसे कैसे repair करेंगे। आप देख सकते हैं पीसीबी प्लेट भी ब्लैक हो चुकी है पूरी जलने के कारण। मशीन की power supply दोस्तों मैं बाहर निकाल चुका हूँ और इसके सारे कैपेसिटर्स को मैंने डिसोल्डर कर दिया है। अब मैं इन्हें एक एक करके मल्टीमीटर के थ्रू चेक करूँगा। पीसीबी को अच्छे से एग्जामिन कीजिए, इसमें और कोई एक्स्ट्रा फॉल्ट तो नहीं है, क्योंकि बाद में हम जब मशीन ऑन करें तब कोई दिक्कत ना आए। जैसे कि इसमें एक ब्लैक एनटीसी फूटा हुआ है तो इसे भी चेक कर लीजिए कि कहीं ये ख़राब तो नहीं है, वर्किंग कंडीशन में है या नहीं है। अब हम इसके कैपेसिटर्स को चेक करेंगे। उन्हें चेक करने के लिए आपको मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी रेंज में सेट करना होगा और इसके दोनों टर्मिनल्स को capacitor के दोनों टर्मिनल से चेक करना होगा। अगर कोई बीप साउंड आता है तो capacitor फॉल्ट होता है, लेकिन अगर थोड़ी देर में कुछ वैल्यू शो करता है capacitor तो वो बिल्कुल ओके है, यानी कि capacitor चार्ज और डिस्चार्ज दोनों हो रहा है। ऐसे ही आपको सारे capacitor चेक करने हैं। कैपेसिटर्स मैंने चेक कर लिए हैं दोस्तों, इनमें कोई फॉल्ट नहीं है। अब मैं इन्हें वापस से सोल्डर करूंगा इस पीसीबी बोर्ड में। दोस्तों अब हम इस पीसीबी में इसके capacitor के सारे पॉइंट्स को खाली करेंगे सकर की मदद से, पंप की मदद से, और इन्हें क्लियर करके फिर इसमें capacitor को वापस से सोल्डर करेंगे। सोल्डर करते वक्त दोस्तों ध्यान रखिए कि capacitor हमेशा टाइटली सोल्डर होने चाहिए। अगर ये लूज़ रहेंगे तो फिर से वही प्रॉब्लम रहेगी, थोड़ा बहुत भी वोल्टेज कम ज़्यादा रहा तो ये अपने आप बाहर निकल सकते हैं, ये ब्लास्ट हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। इसलिए अपने हाथों की मदद से इन्हें अच्छे टाइट दबाकर अच्छे से सोल्डर कीजिए। दोस्तों welding machine के repairing वीडियोस के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। दोस्तों आपके सपोर्ट से ही मैं आगे बढ़ पाऊंगा। ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है, ज़रूर इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। दोस्तों आप स्क्रीन पे देख सकते हैं मैंने सारा सोल्डरिंग कर लिया है। अब मैं इसके दोनों वायर्स को सीरीज़ में कनेक्ट करूंगा और चेक करूंगा इसे ऑन कर कर कि ये वोल्टेज स्टोर कर रहा है या नहीं कर रहा है। आप देख सकते हैं मैं सीरीज़ का बटन अब ऑन करूंगा और मल्टीमीटर को अपने वोल्ट मीटर पर सेट करूंगा।
सीरीज़ में से पावर देने के बाद जस्ट आपको बंद कर देना है, ज़्यादा देर लंबा नहीं चलाना है क्योंकि ये डिस्चार्ज नहीं होते हैं, काफ़ी रिस्की रहता है। आपके हाथों को सावधानी से प्लेस करके इसके वोल्टेज चेक कीजिए। 330 वोल्टेज से के समथिंग में इसका वोल्टेज बनता है। अभी आप देख सकते हैं 245 के समथिंग कुछ बन रहा है, मतलब कि ये पूरी वर्किंग कंडीशन में है। ये धीरे धीरे डिस्चार्ज हो रहा है, इससे हम कह सकते हैं कि हमारी पावर सप्लाई एकदम वर्किंग कंडीशन में है। इसे हम मशीन में फिट कर सकते हैं। तो इसे डिस्चार्ज होने के लिए वेट करेंगे। आप वीडियो में देख सकते हैं पावर सप्लाई के कारण जो स्पार्क हुआ था उससे इसकी ऊपर वाली पीसीबी को भी डैमेज हुआ है, यहाँ कार्बन जम चुका है ब्लैक ब्लैक में। इसे भी हमें क्लीन करना होगा दोस्तों, नहीं तो बाद में कुछ और प्रॉब्लम हो सकती है। इसीलिए मैं इसे पूरी प्लेट को बाहर निकालूंगा और इसे क्लीन करूंगा। आप देखिए आगे बने रहिए वीडियो में। पीसीबी को क्लीन करने के लिए आप पेट्रोल, ब्रश, थिनर का यूज़ कर सकते हैं। पीसीबी क्लीनर भी आता है, आप उसका यूज़ करके भी इसे क्लीन कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप देख सकते हैं मैं इसमें पेट्रोल का यूज़ कर रहा हूँ, ब्रश का यूज़ कर रहा हूँ क्लीन करने के लिए। और ध्यान से इससे क्लीन कीजिए दोस्तों, इसका ट्रैक ख़राब ना हो, इसका बिल्कुल बिल्कुल ध्यान रखें आप। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं, नॉलेजेबल लगते हैं, तो आप मुझे सपोर्ट कीजिए इन चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके। अब आप देख सकते हैं पीसीबी एकदम क्लीन है, इसमें कोई भी नुकसान नहीं हुआ है, इसलिए हम इसमें आगे बढ़ेंगे। अब इसको मशीन को आगे फिट करेंगे। तो अब ये दोस्तों फाइनल पार्ट है इस वीडियो का। यहाँ आप देख सकते हैं मैंने इसमें पावर सप्लाई को अच्छे से फिट कर दिया है, सब कुछ क्लीन कर दिया है, वायरिंग भी कर दी है प्रॉपर तरीके से। अब हम इसे पावर सप्लाई देंगे और इसके आउटपुट वोल्टेजेस को मेजर करेंगे मल्टीमीटर के थ्रू। मैंने मशीन को सीरीज़ में कनेक्ट कर दिया है। अब मैं इसके आउटपुट वोल्टेजेस को कैलकुलेट करूँगा। मल्टीमीटर को मैं डीसी रेंज पर सेट करूँगा इसके आउटपुट वोल्टेजेस कैलकुलेट करने के लिए। मल्टीमीटर की दोनों प्रॉप्स को मैं इसके दोनों आउटपुट प्लस और माइनस पर चेक करूँगा कि कितना वोल्टेज आ रहा है, जिससे मुझे अंदाज़ा हो कि welding machine काम कर रही है या नहीं कर रही है। मैं डायरेक्ट पीसीबी से इसके आउटपुट वोल्टेजेस को उठाऊंगा, जो कि आप देख सकते हैं 62.6 वोल्ट आ रहा है, यानी कि मशीन हमारी वर्किंग कंडीशन में। मैं छोटा सा स्पार्क करके भी इसे चेक करूंगा कि मशीन welding करेगी या नहीं करेगी। देखिए मशीन एकदम वर्किंग कंडीशन में। ऐसे वीडियोस के लिए दोस्तों लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। आपका सपोर्ट चाहिए, ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है, लेकिन इससे मुझे बहुत मदद मिलेगी। Thank you.